हलो डियर इसजेंट्स मैं रोहिच चित्रवेदी विरा स्टूर्ट के आउनलाइन प्लैटफर्म पर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे SBI Associates की जिसे हम क्लेरिकल भी बोलते हैं उसकी official vacancy, official notification रिलीज कर दिये गए है SBI की तरफ से लगबग 8283 vacancy SBI की तरफ से रिलीज किये गई है तो आपको बिल्कुल भी last date का वेट नहीं करना है आज 17 तारीक है, सनिवार है, Saturday है और आज ही है vacancy आई है हम लोग, आप लोगों के लिए एक नया बैच प्लान कर रहे हैं ध्यान दीजेगा, SBI के लिए हम लोगों ने एक नया बैच प्लान किया है SBI clerical को focus करते हुए, जिसकी date हमने रखी है परसो मंडे को, 19 तारीक को, 19 नॉमबर 2023 से हम लोग यह वैच स्टार्ट कर रहे हैं जिसका एक ही target होगा, SBI clerical में हर एक बच्चे को select करवाना तो बिल्कुल भी, आप last date का वेट मत करिये आज और कल के अंदर ही आपको form fill up करना है और साथ इस बैच को join करना है दोस्तों, आप लोगों के लिए हमने यह SBI clerical का बैच ले करके आए हैं आप लोगों को इस बैच को join करके अपनी सफलता को सुनिशित करना है दोस्तों, क्या आपको पता है कि विनस्टूट की online और offline दोनों ही तरीके की classes conduct करवाई जाती है हमारी online classes विनस्टूट के app पर live conduct करवाई जाती है और हमारी offline classes महरास्टरा के दो सहरों पुने और नाकपुर में conduct करवाई जाती है पुने में हमारी दो ब्रांचे से हैं एक नभी पेट इंदुलाल कॉम्पलेक्स में है और दूसरी अकोडी railway station PCMC में है अगर मैं नाकपुर की बात करूँ तो नाकपुर में सीता वर्डी में जहां सीरानी स्क्वैर के पास हमारी एक ब्रांच है तो दोस्तों online या offline जिस माद्डियम से भी आप हमसे जुड़ना चाहें उसे हर एक माद्डियम से आप जुड़ सकते हैं और साथी साथ इस YesVI Clerical का जो सेलेक्शन वैच है इसको हर हाल में आपको जुड़न करके अपनी सफलता को सुनिशित करना है और ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें google पर www.wiseindia.com से या www.winistude.in पर website हमारी वहां से आप हमको सर्ज कर सकते हैं आप हमसे facebook के माद्यम से भी जुड़ सकते हैं और यह जो contact number है तो आप देख पाएंगे दोस्तों यहाँ पर online form fill up करने की जो date है वह 17th of November 2023 रखी गई है मतलब 17 November 2023 से form fill up होना start होंगे और आज ही 17 November 2023 से इट मींज आज ही form fill up होना शुरू होंगे आज ही यह notification release हुए है और आज ही मैं आप लोगों के लिए हैं वीडियो ले करके आया हूँ तो दोस्तों बिल्कुल भी आपको last date का wait नहीं करना आप देख पाएंगे last date क्या है 17th of December 2023 रखी गई है मेंज 7 December 2023 को form fill up करने की last date है तो बिल्कुल भी last date का wait मत करना क्योंकि आपको पता है last moment पर कुछ न कुछ ऐसा होता है कि हमें form fill up करने में दिक्कतें आती हैं problems होती है तो बेटा आज और कल के अंदर इट मिस जितना भी fast हो सके जितना भी जल्दी से जल्दी हो सके आपको form को fill up करना है जिन लोगों को bank में job करने का सपना है जिन लोगों को bank में job करनी है जो banking की preparation कर रहे हैं जिनको SBI में job करनी है क्योंकि SBI में job करना बहुत सारे bankers का dream होता जो banking की preparation करते हैं उनका SBI bank में job करना dream होता है तो अगर आपको SBI में जॉब करनी है तो बिल्कुल भी आपको last date का वेट नहीं करना है और सांती सांत जैसा कि मैंने आप लोगों के लिए देखा आप देखेंगे आपर prelims exam की जो date है वह जनवरी 2024 रखी गई है अभी आपर exactly date नहीं बताई गई है लेकिन जनवरी में मान लेते हैं कि फर्स्ट या सेकेंड वीक या थर्ड वीक के आसपास ही होगा मेंस की जो एक्जाम है वह फर्वरी 2024 में रखा गया है तो आप देख पाएंगे बिटा की जनवरी मतलब कह सकते हैं कि भी आज की 17 नॉमबर की तारीक है इसको मोटा मोटा 20 मान लेते हैं है ना तो 10 दिन नॉमबर के बस्ते हैं अपने इसके बाद हमारा 31 दिन हो जाएंगे दिसंबर के और जनवरी में मान लेते हैं मोटा मोटा 15 से 20 दिन मानते हैं तो देखो 30, 20, 25, 10, 60 60 देज के आस पास है अपना प्रिलिम्स के लिए टाइमिंग और इसके बाद वन मंत यहां मेंस का पगड़ लेते हैं मतलब कुल मिला करके 90 देज है अपना मेंस के लिए टाइमिंग यह प्री के लिए है और यह मेंस के लिए है तो दोस्तों इसलिए हम लोगों ने 90 डेज का आपको लोगों के लिए SVI क्लेरिकल का, SVI क्लेरिकल का, I repeat फिर से मैं इस बात को जोड़ दे रहा हूँ SVI क्लेरिकल का बैच लाँच किया है, जिसमें हमारा एक ही टार्गेट होगा कि हर एक बच्चे को जो इस बैच को जोइन करेंगे, SVI क्लेरिकल में सेलेक्शन दिलवाना है जिसमें हम 90 डेज में प्री और मेंस दोनों ही कभर करवाने वाले हैं तो फुल स्टेट जी आपको जो है, पहली क्लास में आपको पूरी बातें आपको सिखाई जाएंगी कि किस वे में प्रपरेशन करना, कैसे प्रपरेशन करना, हर एक बास सिखाई जाएगी मैं फिर से आप लोगों के लिए डेट बताना चाहूँगा अपकमिंग मंडे, क्योंकि आसे टेडे है, से तरह नॉमबर है, अपकमिंग मंडे में इस परसों को मंडे तारीक है हमारी, 19 तारीक होगी मंडे को, 19 नॉमबर जो है, 23 को यह बैच लाँच हो रहा है 19 नॉमबर जो है, 23 को यह SBI क्लेरिकल का बैच लाँच हो रहा है तो बिलकुल भी आपको देर नहीं करनी है आपको पहली क्लासी इस बैच को जोईन करना है क्योंकि आपका बहुत ही कम टाइम है और इतने कम टाइम में सेलक्षन लेना आसान बात नहीं है मैं ये भी नहीं कहुंगा कि सेलक्षन लेना ना मुंकिन है हमने ऐसे बहुत सारे बच्चों को select करवाया है 90 days में selection दिलवाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है आसानी से selection दिलवाया जा सकता है आसानी से selection लिया भी जा सकता है हाँ थोड़ा सा basic concept clear होना चाहिए अब जिन लोगों को basic match भी नहीं आती है means उनको add करना नहीं आता है subtract करना नहीं आता है divide करना नहीं आता है multiply करना नहीं आता है तो उनके लिए थोड़ा से difficult task हो जाता है उनके लिए थोड़ा तकलीव की बात हो जाती लेकिन जिनका basic concept clear है चाहिए वो भलाई math background के हो या commerce के हो या फिर biology के हो या फिर हमारे arts background के किसी भी background के उसे कोई भी फरक नहीं पड़ता है definitely उनको three months में selection दिलाया जा सकता है बस उनका थोड़ा सा basic math clear होनी चाहिए means उनको add करना, divide करना, multiply करना, subtract करना ये छोटी मोटी चीजे, tables ये learn होनी चाहिए और अगर नहीं भी है तो भी हो एक कोशिश जरूर कर सकते हैं तो जो बच्चे बेंकी में जाब करने का सफना देख रहे हैं SBI में जाब करने का सफना देख रहे हैं उनके लिए यह एक सुनहरा मौका है golden opportunity है तो बच्चों इस opportunity को बिलकुल भी miss मत करना वक्त जाया नहीं करना जल्द से जल्द इस बेच को जाइन करना ठीक है दोस्तों अगर मैं आगे बात करूँ तो आप देख पाएंगे vacancies vacancies की अगर हम बात करें तो जो SC category के vacancy है दोस्तों उसमें current vacancy है 1284 1284 vacancy है backlog की हमारी 23 vacancy है और इस तरीके से total 1307 vacancy है ठीक है अगर मैं ST category की बात करूँ तो 748 current vacancy है 101 backlog की vacancy है और total 849 vacancy है ठीक है दोस्तों OBC category के अगर हम बात करें तो 1919 हमारी current vacancy है 17 हमारी backlog की vacancy है और total 1936 जो है total vacancy है ठीक है अगर EWS की बात की जाए तो 817 हमारी current vacancy है backlog की यहाँ निल है कोई भी vacancy नहीं है और इस तरीके से total 817 ही कहलाएंगी ठीक है यहाँ पर general category की अगर हम बात करें तो 3515 हमारी current vacancy है backlog की निल है और इस तरीके से total 3515 vacancy ही कहलाएंगी total 8283 vacancy है और अगर हम बैक लॉग को भी count कर लिए तो 8424 है मतलब जैसा कि मैं आपसे कहता हूँ कि साड़े 8000 के आसपास vacancy निकली है बहुत है क्योंकि हमें तो सिर्फ एक ही पोस्ट चाहिए ना जो हमारा सलेवस है अगर हम उसे cover कर लें अगर हम अपने speed को maintain कर लें हमाली learning हो जाए तो अपने आप आसानी से पोस्ट को निकाला जा सकता है हमें इस से कोई मतलब नहीं है कि कितनी ज्यादा vacancy है ठीक है अगर हम बात करते हैं आंगे तो यहां पर देख पाएंगे eligibility criteria इसेंचियल academic qualification as on 31st of December 2023 means 31 December 2023 तक में आपकी जो qualification रखे गई है वो क्या रखे गई है graduation होना चाहिए या फिर degree है ना graduation की degree होनी चाहिए in any discipline from recognized university or any equivalent qualification recognized as such by the central government ठीक है ना मिलब graduation अगर आपका है 31 December तक में आज की date में नहीं आज 17 November है तो 17 November तक में नहीं 81 December तक में भी अगर आप graduate हो जाते हैं तो आप इस form को fill up कर सकते कई बार बच्चा पूछता है कि सर हम final semester में क्या हम form को fill up कर सकते हैं अभी हमारा result नहीं आया है paper तो हो गया हाँ बिल्कुल कर सकते हैं देखे चाहरा लिखा हुआ है those who are in the final year semester of their graduation may also apply provisionally subject to the condition that if called for interview they will have to produce proof of having passed the graduation examination on or before 31st of December 2023 मतलब 31 December 2023 तक में अगर आप graduate हो गए है या उसके पहले graduate हो गए है तो आप definitely इस form को fill up कर सकते हैं ठीक है दोस्तों अगर मैं आगे बात करूँ तो आप देख पाएंगी यहाँ पर लिखा हुआ है age limit कब तक 1st of April 2023 मतलब age जो है वह एक April 2023 से count की जाएगी और 1 April 2023 तक में अगर आप not below 20 year and not above 28 year मतलब 20 वर्ष से कम भी नहीं होना चाहिए और 28 year से अधिक भी नहीं होना चाहिए ठीक है age on 1st of April 2023 means candidate must have been born not later than 1st of April 2003 मतलब 2003 के बाद 1 April 2003 के बाद किसी का जन्म नहीं हो and not earlier than 2nd of April 1995 means 2 April 1995 के पहले भी नहीं हो हाँ यह दोनों डेट इंकलूजी है मला अगर आपको 1 April 2003 के बाद का है तो count नहीं है ठीकिन अगर 1 April को ही हुआ है तो count होगा 2 April 1995 को count हुआ तो यह दोनों ही date count की जाएंगी both date inclusive लिखा हुआ साप साप मला अभी दोनों ही date count होगे ठीक है तो इन दोनों date या इनके बीच में ही होना चाहिए आपका जन्म तो ही आप इस form को fill out कर सकते हैं, minimum 20 year, maximum 28, लेकिने जनरल के हिसाब से है, आप देख पाएंगे, age relaxation जैसा कि government के द्वारा दिया जाता है, तो OBC candidate जो हैं हमारे जिनको non criminal year के तहट आते हैं, उनको 3 year का age relaxation है, आप सब को पता ही होगा जो लोग इस category में आते हैं, जो हमारे SC और ST category के students हैं, उनको 5 year का age relaxation है, जो हमारी विडोज हैं, या फिर डिवोर्स वूमेन हैं, एंड वूमेन, जो judicially क्या हैं, separated from their husbands हैं, and who are not remarried, उनकी फिर से साथी नहीं हुई है, उनको 7 year का age relaxation दिया जाएगा, नेस्ट अगर हम बात करें, तो persons with benchmark disability, means, जो PWD candidate हैं, जसमें tenga cardiates हैं, उनको 15 year का age relaxation दिया जाएगा, person with benchmark disability means PWD candidate जो OPC category के हैं, उनको 13 year का age relaxation दिया जाएगा, और person with benchmark disability means PWD candidates जो general और EWS में आते हैं, उनको 10 year का age relaxation दिया जाएगा, तो दोस्तों, जो लोग भी इस केटेगरी में आते हैं, वो लोग इस बात को ध्यान में रखेंगे, उनके पास Age Relaxation भी है, और अब हम बात करते हैं, में जो हमारा मुद्दा है, एकजाम पैटर्न, तो आप सब को भी पता है, इसमें प्रलिम्स का एकजाम होगा, देन में सोने वाला है, तो प्रलिम्स में क्या होने वाला है, इंगलिस होगा पहला सबजेक्ट, ह क्वांट के हमारे 35 कोशन होगे, 35 टोटल ही मार्स रहेंगे, मतला, तो представляете, की sectional timing रहेगी और reasoning के लिए 35 questions, 35 marks और 20 minutes की sectional timing है means math reasoning हमारी क्या है 35-35 marks की रहेगी 35-35 questions में रहेंगे और हमारे English में 30 questions, 30 marks के रहेंगे सभी के लिए 20 minutes की sectional timing है इस तरीके से 100 questions, 100 marks और 1 hours का total paper होगा यह कैसा है उन लोगों के साफ से जो लोग disability में नहीं आते, disability वाले लोगों के लिए एक घंटे में 20 minutes का extra timing दिया जाता वो आपको पता ही होगा, ठीके ना अगर मैं बात करू मेंस के जो exam का जो pattern रखा गया वो कैसा है तो फिर से objective रहेगा, इसमें reasoning ability and computer aptitude लिखा हुआ है, आम तोर पर computer आता नहीं है या आता भी है तो दो पांस कोशन ही होते हैं, दस ही कोशन होते हैं, लेकिन ध्यान रखेगा, अगर लिखा है तो पढ़ करके ही जाना तो reasoning ability and computer aptitude के 50 questions होंगे, 60 marks के रहेंगे, sectional timing रहेगे, 45 minute, quantitative जो aptitude है हमारा, उसके 50 questions होंगे, 50 marks का रहेगा, 45 minute की sectional timing रहेगी, general economy या banking awareness जो है, इसके total 50 questions होंगे, तीनों को मिला करके, 50 marks का और 35 minute की sectional timing रहेगी, English जो है हमारी, उसमें 40 questions होंगे, 40 marks के और 35 minute की sectional timing रहेगी, इस तरीके से number of questions, 190 total, marks total 200 है, और जो timing total, वे 2 hours, 40 minute की रखे गई है, ठीक है दोस्तों, अगर मैं आंगे बात करूँ तो आप देख पाएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ, final selection, means, the marks obtained in the preliminary examination, page 1 will not be added for the selection, मतलब prelims के exam, आपका selection के लिए count नहीं होगा, and only the marks obtained in mens examination phase 2 will be considered for preparation of the final merit, means, जो merit बनने वाली final, वो है mens पर based होगी, mens के हिसाब से बनेगी, prelims सिर्फ qualify करने पर ही आपको mens देलवाया जाएगा, लेकिन prelims सिर्फ क्या हो, qualifying nature में है, अगर आप qualify करेंगे तो mens दे सकते हैं, लेकिन जब final merit बनेगी, उसमें prelims के marks add नहीं होगे, इस बात को दिमाग में रखना है, आप देख पाएंगे क्या लिखा हुआ, टेस्ट जो है, वो maximum marks 200 है, mens exam के total, मतलब जो test होने वाला है, आपको पता होगा कि pre होगा, then mens होगा, और then एक होता है, LPT, language proficiency test, इस तरीके से, तीन stage में paper होने वाला है, आपका है न, तो यहाँ पर pre के marks जो है, वो final में count नहीं होगे, add नहीं होगे, तो mens होगया 200 marks का, और मार्स रखे गए है, और इस तरीके से, maximum marks जो है, वो कितना है, 200 रखा गया, ठीक है, तो test जो है, उसमें, तो marks रखा नहीं जाएगा, तो test के, और main examination के सभी को मिला करके, total 200 marks में आपका काम होने वाला, ठीक है, अगर हम बात करेंगे, आँगे, तो आप देख पाएंगे, these are our golden winners, मतलब, यह हमारे last year के selections हैं, आप देख पाएंगे, SBI Junior Associate 2023, wonderful winners, तो आप सभी के नाम पढ़ सकते हैं, आप चाहेंगे, अगर आपको ऐसा लगता है, तो हम इन सभी लोगों के आपको, हना, role number भी provide करवा सकते हैं, लेकिन I think मुझे उस चीज की जरूत नहीं है, क्योंकि बहुत बड़ा नाम है, विनस्टूट का, पूरे महरास्टा में इकलाउता यह institute है, जिसने RBI Grade B, नाबाड, सिडवी जैसे, मतलब, बहुत नामचीन बैंकों में उसने selection दिया है, ठीक है ना, तो RBI Grade B officer में selection दिलवाना आसान बात नहीं है, तो यह ऐसे selection देने वाला विनस् आते हैं, तो हमसे आप इस contact number पर संपर कर सकते हैं, तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे हम लोग next वीडियो में, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए, और खूम मेहनत करके पढ़ाई करिए, और अपनी सेहत का पूरा-पूरा ध्यान रखिये, ठीक ह बाई-बाई, टेक क्यार